और kitchen से जुड़े हुए ऐसे शानदार Tips जो आपकी लाइफ को आसान बना देने वाले हैं। वीडियो बहुत ही यूज़फुल है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूज़फुल वीडियो, जिसे देखने के बाद आपकी लाइफ के बहुत सारे काम बहुत ही आसान हो जाने वाले हैं। तो पहला यूज़फुल टिप है मेरा कपड़ों को लेके। तो हमारे कपड़ों में कुछ कपड़े ऐसे होते हैं, यानी उनका फैब्रिक ऐसा होता है कि जब हम इन्हें धोते हैं तो ये संकुचन हो जाते हैं, यानी सिकुड़ जाते हैं, जिसे हमें प्रेस करवाना होता है, लॉन्ड्री में देना पड़ता है, क्योंकि वो घर में ठीक से क्लीन नहीं होते हैं और हो भी जाते हैं तो इतने ज़्यादा रिंकल्स उसमें आ जाते हैं कि उसको हम घर पर ही कैसे ठीक करें। तो जब भी आप कपड़े धोने के बाद पानी में एक जब निकालते हैं तब आपने यहाँ पर आइस क्यूब डाल देना है। फ्रिज में से नॉर्मल इसे निकाल लीजिए और जब आप कपड़ों को पानी में डुबा के सुखाने के लिए डालते हैं तब आप आइस क्यूब को ज़रूर डालें और इसे थोड़ी देर डिप करने के लिए छोड़ दें जब तक ये बर्फ़ गल ना जाए। इसके बाद में नॉर्मल तरीके से आप कपड़ों को निचोड़िए और फिर इन्हें सुखा लीजिए। इसमें किसी भी तरह के जो रिंकल्स है वो ख़त्म हो जाएँगे। तो ऐसा हर तरह के कपड़े पे नहीं होता है, पर कुछ एक कपड़ा ऐसा ज़रूर होता है जिसमें बहुत ज़्यादा रिंकल्स आते हैं। तो उसके लिए ये वाला ट्रिक बहुत ही बेस्ट है, इसे आपने ज़रूर अपना के देखना चाहिए। अगला यूज़फुल हैक है मेरा झाड़ू को लेके। तो झाड़ू एक ऐसा चीज़ है जो हर घर में अवेलेबल होता है। इसका हम यूज़ करते हैं घर की क्लीनिंग करने के लिए, पर यहाँ हमें झाड़ू को भी क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। जिस चीज़ से हम पूरा घर क्लीन करते हैं अगर वो ही गंदा है तो आपका घर क्लीन कैसे होगा। तो आपने नॉर्मल पानी में अपना जो झाड़ू है उसे डीप कर देना है पंद्रह मिनट के लिए। एक तो इसके अंदर के जितने जर्म्स हैं वो डेड हो जाएँगे। आप चाहते हैं तो यहाँ डेटॉल या किसी भी तरीके का केमिकल डाल सकते हैं, जो भी आप पोछा लगाने के लिए यूज़ करते हैं, उससे भी झाड़ू बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो मेरा ये जो झाड़ू है ना, ये प्लास्टिक वाला है।
इस तरीके को फूल वाली झाड़ू पे भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही तरह की झाड़ू पे ये वाला ट्रिक काम करता है। आपका झाड़ू क्लीन होगा तो आपका घर भी क्लीन होगा। झाड़ू को आप जब पानी से इस तरीके से झटकेंगे, यानी पानी में से जब झाड़ू निकालेंगे, झटकने मात्र से इसका जो पानी है वो 90 परसेंट तो निकल ही जाता है। 10 परसेंट ये थोड़ा सा गीला रहता है तो इसे आपने धूप में डाल देना है। 10 मिनट के अंदर ही ये झाड़ू अच्छे से सूख जाती है। तो झाड़ू को ज़रूर क्लीन किया करें, इससे झाड़ू अच्छे से फैल भी जाती है और इसके अंदर किसी तरीके से अगर बाल लगा है तो वो भी बहुत आसानी से निकल जाते हैं, क्योंकि झाड़ू में बाल अक्सर चिपक ही जाते हैं और जिसे निकालना बहुत ही झंझट भरा लगता है। और अगला यूज़फुल हैक है मेरा गर्मा गर्म दूध को लेके। तो जब भी हम दूध गर्म कर रहे होते हैं या दूध गर्म कर चुके होते हैं और अचानक से हमें कहीं बाहर जाना हो, तब एक प्रॉब्लम हमें ज़रूर फेस करनी होती है कि इस गर्म दूध को हम फ्रिज में कैसे रखें। ठंडा दूध तो हम फ्रिज में रख देते हैं, पर गर्मा गर्म दूध हम फ्रिज में कैसे रखें। डायरेक्टली आप इसे रखेंगे तो फ्रिज ख़राब होने के बहुत ज़्यादा चांस आ जाते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने पहले तो जो गैस है उसे बंद कर देना है और ये दूध अभी बिल्कुल बहुत ज़्यादा गर्म है, आप देख सकते हैं दूध खोल ही रहा है। और यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी ले लेना है। डायरेक्टली हमने कभी भी फ्रिज में गर्म दूध को नहीं रखना है। पहले हमने इस तरीके से प्लेट में पानी ले लेना है और ये पानी वाली प्लेट को हमने फ्रिज में रखना है। अब इसके बाद आपने इसमें दूध रखना है। इससे क्या होगा, जो टेम्परेचर है वो दूध का बहुत जल्दी डाउन हो जाएगा और इसके बाद में दूध को कभी भी फ्रिज में खुला नहीं छोड़ना है। अगर आप दूध को फ्रिज में खुला छोड़ देते हैं तो आप देखते होंगे कि फ्रिज में हम और भी सामान रखते हैं और भी सब्जियाँ, बहुत सारी चीज़ें रखी जाती है जिसकी जो स्मेल है ना वो इस दूध में आ जाती है और दूध बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो आपने हमेशा दूध को ढक के रखना है। यहाँ पे दूध अभी काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो मैं जाली वाला प्लेट यूज़ कर रही हूँ। नॉर्मल जो सिंपल प्लेट होता है वो आपने यूज़ करना है। अगर आप जाली वाला प्लेट गर्म दूध पे यूज़ नहीं करते हैं तो मलाई नहीं मिलने वाली है, तो आप हमेशा जाली वाला प्लेट ही यूज़ करें। इससे दूध का बहुत सारा मलाई अच्छे से मिलता है हमें। तो ये वाला ट्रिक आपको कैसा लगा है कमेंट ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अक्सर हमारे साथ ऐसा हो ही जाता है कि दूध एकदम से गर्म है और हमें अचानक से कहीं बाहर जाना हो तो दूध को हम फ्रिज में कैसे रखें। अगला यूज़फुल हैक है मेरा गैस स्टैंड को लेके। तो हम जब कभी कहीं बाहर जाते हैं या रात को जब हम हमारा kitchen का काम ख़त्म कर लेते हैं, अक्सर हम गैस स्टैंड को इसी तरीके से खुला छोड़ देते हैं, जो बिल्कुल ही सही तरीका नहीं है। आप अपने घर में यूज़ होने वाले न्यूज़पेपर का यूज़ कर सकते हैं। आप कहीं बाहर जाएँ या फिर डेली इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं कि न्यूज़पेपर आपने लेना है और गैस का जो स्टोव होता है इसके ऊपर इस तरीके से डाल देना है। टाइम जब भी आप kitchen में आएंगे तो आपको गैस स्टोव को क्लीन करने का काम नहीं होगा और एक काम अगर आपका कम होता है तो आप अपने लिए टाइम निकाल सकते हैं। तो छोटे छोटे ट्रिक को आप अपनाते हैं तो आप अपने लिए थोड़ा बहुत टाइम भी निकाल पाएंगे और आपका काम भी आसान होगा। तो इस न्यूज़पेपर वाले ट्रिक को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। आपके पास न्यूज़पेपर नहीं हो तो आप किसी तरीके का टावल या कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे जो आपका काम है वो आधा हो जाने वाला है। तो ये छोटे छोटे ट्रिक को आप अपनी लाइफ में अपनाइए और अपनी लाइफ को आसान बनाइए। वीडियो यूज़फुल लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आ ही गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। अगला यूज़फुल हैक है मेरा चने को लेके। तो जब भी हम चने को स्प्राउट करते हैं, यानी हमें अंकुरित अनाज चाहिए होता है, चना हो, मेथी दाना हो या किसी तरीके की दाल हो, तो उसे अंकुरित करने का सबसे अच्छा तरीका है कि पहले दो से तीन घंटे आप दाल, चना जो भी है उसे भिगो लीजिए। जब ये बढ़िया से फूल जाएंगे उसके बाद में हमने चने को कपड़े में बांधना है। आप बिना कपड़े में बांधे हुए अगर इसे अंकुरित करते हैं तो टाइम लग जाता है, लेकिन इस तरीके से जब आप इसे कपड़े में बांधते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ एक कपड़ा लिया है और रबड़ की मदद से मैं इसके चारों कोनों को अच्छे से बांध आने वाली हूँ, यानी कि पोटली टाइप हमने बांध के रेडी कर लेना है। ऐसा आप करते हैं तो आप देखेंगे अगले छः घंटे में ही आपका जो अनाज है वो अच्छे से अंकुरित हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने पोटली बना ली है। अब इस पोटली को हमने करना क्या है, इसे फिर से पानी में डिप करना है ताकि जो कपड़ा है ना ये अच्छे से गीला रहे। हमने सूखा कपड़े में नहीं रख देना है, सूखे कपड़े में जल्दी से अंकुरित नहीं होगा। तो इस तरीके से आप अगर किसी बाउल में रखते हैं और जो कपड़ा है उसे नीचे की तरफ नहीं रहने देना है, नहीं तो टपक टपक के जितना पानी है ना वो बाहर चला जाएगा। तो कपड़े को अच्छे से फोल्ड करके इस तरीके से रखना है। आप देखेंगे आपका जो अनाज है वो बहुत जल्दी अंकुरित हो जाता है। तो अनाज आप भी अगर मार्केट से अंकुरित खरीदते हैं तो आप इस तरीके को अपना के अपने पैसे बचा सकते हैं और घर पे ही आसान तरीके से अनाज को अंकुरित कर सकते हैं। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।